Hello friends, Shubha's home garden में आपका स्वागत है और आज हम एक बहुत ही खूबसूरत पौधे के बारे में बात करेंगे। इसका नाम है बेलैक आईड सूसन या Thunbergia alata. वैसे तो ये पौधा नेटिव है पूर्वी अफ्रीका का, लेकिन इसको हम ट्रॉपिकल क्लाइमेट, जहाँ पर भी ट्रॉपिकल क्लाइमेट है वहाँ इसको उगा सकते हैं और इसमें ढेर सारे फूल आते हैं। मतलब समर से फॉल तक हमें इसमें बहुत सारे फूल मिलते हैं। मतलब अगर हम महीनों में बात करें तो मई से लेकर के नवंबर तक इस बेल में ढेर सारे फूल आते हैं और इसकी देखभाल भी बहुत आसान है। ये पौधा एक पेरिनियल पौधा है। मतलब एक बार आपने अपनी क्यारी में या कंटेनर में इसको लगा दिया तो इसमें हर साल अपने ही आप नई पत्तियां आएंगी और ढेर सारे फूल आएंगे। इस आकर्षक पौधे की देखभाल जो है वो बहुत ही आसान है। आपको सिर्फ अपनी garden का वो हिस्सा चुनना है जिस जगह कम से कम पाँच से छः घंटे की धूप आती हो। तो ढेर सारे फूल के लिए इस पौधे को ढेर सारी धूप चाहिए। और दूसरी चीज़ जो हमको ध्यान रखनी है, इस पौधे को बहुत ज़्यादा पानी या बहुत कम पानी जो है वो पसंद नहीं है। देखिए, सही मात्रा में नमी बनी रहे मिट्टी में, इसीलिए हम garden की जो सूखी पत्तियां हैं वो डालते रहते हैं या सब्जी के छिलके डालते रहते हैं इसमें। और इससे हमारे दो काम हो जाते हैं। एक तो मिट्टी में नमी बनी रहती है और दूसरा ये देखिए, हम जब पत्तियां सूखी वाली हटाएंगे तो यहाँ की मिट्टी भुरभुरी है, मतलब इसको खाद भी, न्यूट्रिशन भी मिल रहा है। तो हमको ये ध्यान रखना है कि अगर हम चाहते हैं कि इस पौधे में बहुत सारे फूल आएँ तो फूल आने के लिए पौधे को बहुत सारा न्यूट्रिशन भी चाहिए। तो हमें समय-समय पर इसको खाद देनी है और नहीं तो जैसे मैं मल्चिंग करती हूँ कि सूखी पत्तियाँ garden की या हमारी जो सब्जी के छिलके निकलते हैं वो अगर हम डालते रहें तो हमारी मल्चिंग भी हो जाएगी और पौधे को बहुत सारा न्यूट्रिशन भी मिलेगा। अब देखिए, मैं आपको बाहर से भी दिखाती हूँ। ये देखिए, बाहर की तरफ से, से भी इसमें बहुत सारे फूल हैं और इसमें मई से लेकर के नवंबर तक ढेर सारे फूल आते रहते हैं।
इस क्रीपर में आपको स्पेंट आउट जो फ्लावर्स होते हैं, मतलब हमारे जो पौधे फूल सूख गए हैं, उनको निकालने की आवश्यकता नहीं होती है, वो अपने आप ही सूख करके गिरते रहते हैं और हमारे फूलों की संख्या में कोई कमी नहीं होती है। देखिए ढेर सारे फूल हैं। तो आप इस आकर्षक पौधे को, ब्लैक आइड सूजन को बहुत ही आसानी से, बहुत ही आसानी से अपने garden में लगा सकते हैं और ढेर सारे फूल पा सकते हैं। चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में। धन्यवाद।